ग्राम पंचायत ओदरा गहन के कोटवार गिरधर दास मानिकपुरी के व्यवहार और रकम की मांग किए जाने का आरोप लगाते हुए ग्रामीणों ने कलेक्ट्रेट का घेराव किया, साथ ही अपनी मांग को लेकर durg कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। पाटन तहसील की ग्राम पंचायत ओदरा गहन में कोटवार गिरधर दास मानिकपुरी के विरुद्ध शिकायत लेकर बड़ी संख्या में ग्रामीणों ने durg जिला कलेक्ट्रेट का घेराव किया और अपनी नाराजगी जाहिर की। इस मामले को लेकर durg कलेक्टर ऋचा प्रकाश चौधरी से मुलाकात कर अपनी समस्या से उन्होंने अवगत कराया। इस दौरान आक्रोशित ग्रामीणों ने कोटवार के रवैये पर प्रश्न चिन्ह लगाते हुए शासकीय कार्य को करने में कोटवार गिरधर दास मानिकपुरी द्वारा ग्रामीणों से सही व्यवहार न करने के साथ कार्य के बदले रकम की मांग किए जाने का आरोप लगाया। ग्राम के सरपंच जिनेश जैन राजा के नेतृत्व में कलेक्ट्रेट पहुंचे सैकड़ों ग्रामीणों ने कोटवार पर कार्रवाई की मांग करते हुए गुहार भी लगाई। इस संबंध में सरपंच जिनेश जैन राजा ने अपनी प्रतिक्रिया दी।
ग्राम उदरागंज सरपंच हूँ। हमने पूर्व में कलेक्टर भूरे साहब से हमने एक शिकायत किया था कि हमारे गांव का कोटवार जो है आबादी पट्टा देने, देने के नाम से अवैध रूप से आबादी पट्टा बांटना या फिर अवैध रूप से पेड़ों की कटाई करना, इस इस तरह का लगातार लापरवाही कर रहा है, जिसके संबंध में हमने पूर्व में कलेक्टर साहब से शिकायत किए थे। अभी तक कलेक्टर साहब के द्वारा उसकी जांच कराई जा रही है। हम पिछले आठ महीने से बहुत परेशान हैं। समस्त ग्रामवासी आज durg कलेक्ट्रेट में उपस्थित हैं। हम कलेक्टर मैडम के समक्ष ये शिकायत करने आए हैं कि तत्काल प्रभाव से कलेक्ट हमारे ग्राम कोटवार गिरधर दास मानिकपुरी को हटाया जाए, क्योंकि हम लोग उससे काफ़ी परेशान हो चुके हैं, लगातार शिकायत करते आ रहे हैं। आज मजदूर वर्ग के लोग, मेरे गांव के सब मजदूर वर्ग के लोग हैं, दो सौ चार सौ रोजी कमाने वाले लोग हैं, वो अपना काम धाम छोड़ के आज durg कलेक्टर के पास आए हुए हैं और शिकायत कर रहे हैं कि हमको तत्काल प्रभाव से कोटवार को हटाना है और अपने गाँव को बचाना है। ये स्थिति आज गाँव में बन चुकी है।
मैडम क्या बोली आप?
मैडम से हमारी मुलाकात हुई। मैडम का कहना है कि आ, मैं इस पर देखती हूँ, क्योंकि अभी मैडम नए यहाँ पे कलेक्टर बन के आए हैं, इसके पहले भूरे साहब थे। और हम समस्त ग्रामवासियों को अपेक्षा है आदरणीय कलेक्टर महोदया से कि निश्चित तौर से हमारे इस मांग पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी और हमको न्याय मिलेगा, हम समस्त ग्रामवासियों को न्याय मिलेगा, ऐसा हम लोग को आश्वासन मिला है।
में आबादी पट्टा बर पैसा मांगे गए हे और काम कुछ कुछ नहीं करा है, पेड़ के कटाई करे हे कोतवाल गिरधर दास मानिकपुरी ओल हटवाना है हमारे गांव ले हटाना है।
कोटवार हटाना है।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.